आइनेस वागीर की क्या है खूबियां? इसके नौसेना में जुड़ जाने के बाद से भारतिय नौसेना को क्या फाइदे होंगे? क्यूं इसे साइलेंट किलर कहा जा रहा है? इन सब पर बात करेंगे इस वीडियो में. नमस्कार में नामे स्वाणना और आप देख रहे हैं अंकट. भारतिय नौसेना में आइनेस वागीर को शामिल किया गया है. कलवारी क्लास कि ये पाचवी पंडुब्बी है. भारतिय नौसेना की मा ने तो इंडियन नेवी ने सबसे पहले 1 नवंबर 1973 को वागीर को कमिशन किया था. इस पंडुब्बी ने कई अभियानों को शामिल करने की बात कही गई. भारतिय नौसेना का दावा है कि ये भारत में सबसे कम समय में तयार होने वाली पंडुब्बी है. अब आप सोच रहे होंगे कि इसका नाम वागीर ही क्यों पड़ा और इसके नाम का क्या मतलब होता है? तो भारतिय नौसेना की परंपरा रही है कि जो बैटल शिप्स और सम्मरीन्स रिटायर हो जाते हैं उनके नाम को नए नेवल शिप को दे दिया जाता है. इससे पहले भी आयनेस वागीर ने देश को अपनी सेवा दी है जो साल 2001 में खत्म हो गई थी. पंडुब्बी को अपना नाम आयनेस वागीर से विरासत में मिला है जो 1973 से लेकर 2001 तक इंडन नेवी का हिस्सा था. इसका नाम सैंडफिश की एक प्रजाती वागीर के नाम पर रखा गया है. ये फिश समुद्र की बेहत गहराई में रहकर शिकार करती है और शिकार का पीछा तब तक करती रहती है जब तक शिकार पर निशाना नसाध थे और उसी से इंस्पायर होकर ही इसका नाम रखा गया है. मैंने शुरुआत में इसे साइलेन किलर कहा था, अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने इसे इस नाम से क्यों बुलाया, वो इसलिए क्योंकि इसके पीछे के हिस्से में magnetized propulsion motor लगा हुआ है, जिसकी वज़े से इसके फ्रांस से ली गई है, और इस वज़े से ही इसे साइलेन किलर कहा जा रहा है, अब थोड़े इसके बनावट के बारे में भी जान लेते हैं, तो ये पंडुबी 221 फूट लंबी, 40 फूट उची और 19 फूट गहरी है, स्पेशल स्टील से बनी इस सम्मरीन में हाई टेंसाइ जो पानी के अधिक गहराई में जाकर काम करने की केपिबिटीज रखता है, आइनेस वागीर के अंदर 360 बैट्री सेल है, हर बैट्री सेल का वेट 750 किलो ग्राम के करीब है, इन्ही बैट्रियों के दम पर आइनेस वागीर 6500 नौटिकल माइल्स यान की करीब करीब 12,000 किलो म के डीजल इंजन है, इसकी सबसे खास बात ये है कि ये सम्मरीन 350 मीटर तक की गहराई में भी जाकर दुश्मन का पता लगा सकती है, इंडिया अपनी समुदरी तागत को काफी मजबूत बना रहा है, पिछले महिने ही P-15B मिसाइल बैटल शिप को भारतिय नौसेना के आप चल रहे हैं, और इसी खबरे भी आ रही है कि समुदर के माध्यम से चीन, इंडिया और श्रिलंका पर नज़र रख सकता है, तो ऐसे सिच्वेशन में ये पंडुबी इंडिया के लिए काफी बेनिफिशल होगा, अब देखना ये है कि इंडिया अपनी समुदरी ताग